हमारा फिफ्थ सेशन microsoft Sway. Microsoft Sway के बारे में हमने पहले भी डिस्कस कर चुके हैं थोड़ा सा कि microsoft sway जो है एक पोर्टफोलियो बनाने के लिए, सिर्फ पोर्टफोलियो बनाने के नहीं है, you can create a presentation. आप कोई भी रिपोर्ट बनाना चाहें, कोई भी चीज़ बनाना चाहें, वो सब कुछ सोवे के ऊपर जो है ना वो आप बना सकते हैं। सोवे होता क्या है, कैसे एसेस किया जाता है, इसके लिए हम अपने office 365 के अकाउंट पर जाते हैं। ठीक है, I go on Microsoft Office 65 dashboard. फिर मैं एस में जाता हूँ। एस में जाने के बाद हमारे पास microsoft sway जो है उसको हमें देखना है। क्लिक करके microsoft sway में जब आप काम कर रहे होते हैं तो आपके पास तीन मेथड हैं काम करने के। एक आपके पास जो है वो न्यू सर्विस से आप काम कर लें फ्रॉम the blank, एक आप टेम्पलेट से काम कर सकते हैं और एक डॉक्यूमेंट से। डॉक्यूमेंट से मुराद है कि अगर वर्ड के अंदर आपने हेडिंग्स वगैरह बनाई हैं तो आप उनको लेकर आएंगे तो वो हेडिंग में यहाँ पे कन्वर्ट हो जाएंगी। क्लियर है? तो हमें यहाँ पे जो काम करना है न्यू फ्रॉम टेम्पलेट पे काम से भी काम करना है और न्यू ब्लैंक। तो मैं क्लिक करता हूँ ब्लैंक। microsoft sway पे जो काम किया जाता है उसके लिए आपके पास इस्तेमाल होते हैं कार्ड्स। क्या होते हैं? कार्ड्स। तो मुख्तलिफ़ किस्म के टॉपिक को हम उसके अंदर कवर करेंगे। सबसे पहले बात है कि क्रिएट सर्वे क्या होता है, जो टॉपिक नंबर 1 है हमारा। टॉपिक 2 हमारे पास जो है वो यूजिंग कार्ड्स है। टॉपिक 3 हमारे पास ग्रुप्स है। टॉपिक 4 फोकस पॉइंट है। टॉपिक 5 हमारे पास जो है customizing style in survey, and topic number 6 जो है हमारे पास जो है वो क्या है, शेयरिंग सर्वे। तो ये टॉपिक्स हमें करना है। और सातवां टॉपिक हमारे पास क्या है, सेटिंग सर्वे। आपके पास जो सामने जो आ रही है स्क्रीन, इसके ऊपर कार्ड आ रहा है। कार्ड के अंदर आप जब काम कर रहे हैं तो आपको बात यहाँ पे मुख्तलिफ किस्म के कार्ड आ रहे हैं। अब आप फर्स्ट टाइम में बच्चा आते हैं बोलते हैं ये सब कार्ड्स क्या हैं। कार्ड ये जो आ रहे हैं इनको बोलते हैं कार्ड। ये जो आ रहा है आपके पास टाइटल कार्ड आ रहा है। क्या आ रहा है? Title card. मैंने कहा कि इसके लिए मेरे पास जो है एक हेडिंग होनी चाहिए, एक मटेरियल होना चाहिए। तो मैंने अपने पास यहाँ पे मटेरियल तैयार करा हुआ है। मैं इसके लिए MS word पे जाता हूँ और मेरा टॉपिक है आपके पास getting to know Microsoft Office 2019। मैंने क्लिक करा, यहाँ पे कंट्रोल we paste कर दिया। ठीक है, ये मेरे पास क्या हो गया, हेडिंग कार्ड है। यहाँ पे के पास दो टाइप आ रहे हैं, स्टोरी लाइन और आपके पास दूसरा आ रहा है डिज़ाइन। स्टोरी लाइन में आप जो चीज़ें बना रहे हैं वो दिखाई दे रहा है, उसका आउटपुट डिज़ाइन में आप जाके चेक कर सकते हैं। ठीक है, आपने नहीं किया, खुद से हो गया, ये आता रहेगा और ये खुद ब खुद चेंज होता रहेगा। तो मैंने यहाँ पे क्लिक करा, स्टोरी लाइन के ऊपर दोबारा मैं जाता हूँ और now I click on +1 और यहाँ क्लिक करता हूँ, क्या आपके पास हेडिंग 1। हेडिंग 1 पे मैंने क्लिक करा, और ये जो कार्ड लिया है मैंने क्या है, हेडिंग 1। मेरे पास heading number 1 Microsoft Word simple paste. इसके बाद मैंने प्लस पे क्लिक करता हूँ। प्लस पे क्यों क्लिक करना है, हमें एक कार्ड चाहिए, तो मैंने क्लिक करा प्लस के ऊपर। तो मुझे अब इसकी हेडिंग की डिटेल चाहिए, तो डिटेल के लिए हम क्या लेंगे, टेक्स्ट कार्ड। क्या लेंगे, टेक्स्ट कार्ड। सजेस्टेड आ रहे हैं आपके पास, टेक्स्ट की कैटेगरी आ रही है, टेक्स्ट कैटेगरी के कार्ड्स, मीडिया कार्ड्स और ग्रुप्स कार्ड। तो हम टेक्स्ट कार्ड पे आ जाते हैं, जो कि बाहर भी सजेस्टेड में भी आ रहा था, जो आपको ज़्यादा इस्तेमाल में होते हैं तो सजेस्टेड कैटेगरी में आ रहे होते हैं। आपने टेक्स्ट पे क्लिक करा, इसके बारे में डिटेल ये आ रही है, सिंपल कॉपी एंड पेस्ट। मेरे पास यहाँ पे इमेज का भी ऐड करने का ऑप्शन आ रहा है, तो मैं यहाँ पे काम करता हूँ कि अभी मैं देखें बिल्कुल ब्लैंक है, कुछ भी नहीं है। जब ब्लैंक है तो ये खुद अपने हिसाब से बना के दे रहा है। मैं कहता हूँ कि काम करो कि इसके ऊपर भी यहाँ पे बैकग्राउंड डालो, मेन टाइटल के ऊपर, और जो इसकी हेडिंग्स हैं उसके ऊपर भी बैकग्राउंड हो। तो मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ बैकग्राउंड के ऊपर, और यहाँ पे आ रहा है कि सजेस्टेड चाहिए आपको, वो खुद बता रहा है, या आप सर्च कर लें या डिवाइस पे। डिवाइस का मतलब मेरे कंप्यूटर से या ऑनलाइन किसी सोशल मीडिया साइट जहाँ पे तस्वीर अपलोड होती है वहाँ से। तो मैंने कहा मैं my device पे जाता हूँ। My device पे जाने के बाद click on desktop to and I choose a picture, just click open. ये जो पिक्चर है ये आपके पास जो है कंप्यूटर में पड़ी हुई थी। और सॉवे के बारे में एक बात हम कहते हैं कि सॉवे या office 365 में जो भी आप काम कर रहे होते हैं ऑटोमेटिकली सेव हो रहा होता है। मैं आपसे सजेशन ये देता हूँ कि जब भी आप ये काम करा करें, सॉवे पे काम करें, तो आप डिज़ाइन पे जाके चेक कर लिया करें कि ये आ क्या रहा है, ठीक है। तो ये आपके पास ये आ रहा है आपके पास गेट टू office 65। तो मुझे इसको और भी अच्छा करना है, मैंने क्लिक करें, आप इसको एम्फसाइज कर लें, ठीक है। और माइक्रोसॉफ्ट वर्ड आ रहा है इसी तरह। अब मैं आप यहाँ पे ऑनलाइन फीचर इस्तेमाल करता हूँ कि मैंने कहा कि अब जो है ना आप माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का लोगो ले लें, ठीक है। तो I found this and I just simple drag, clear है। तो आपने क्लिक करा डिज़ाइन, आप यूँ स्क्रॉल करें, देखें स्क्रॉल कभी यूँ भी होगा, ये हम बाद में सब सेटिंग चेंज करेंगे, यूँ यूँ आ रहा है। देखें आपने सेकंडों में मिनटों में देखें आप कहाँ से कहाँ पहुँच गए। आप ये सपोज कर सकते हैं कि पावर पॉइंट में बैठे होंगे कहीं और तो आप डिज़ाइन करेंगे, आपने कुछ भी नहीं करा, जस्ट सिंपल आपके पास। और इसमें एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है आपकी ड्राफ्टिंग। अगर आपने ड्राफ्टिंग बना के रखी हुई है, आपने देखा कि हमने 10-15 मिनट के अंदर ड्राफ्टिंग पहले कर ली थी अपनी वर्कशॉप से पहले, और उसके बाद जब हम वर्कशॉप में बैठे तो हमने बहुत आसानी से यहाँ तक पहुँच गए, ठीक है। अब उसके बाद मुझे यही काम करना है, किसके लिए, Same for Excel and same for PowerPoint. तो मैं क्या करूँगा, इसकी नहीं है, अब जो मैं कार्ड डालूंगा वो कौन सा कार्ड होगा, अब जो मैं कार्ड डालूंगा वो कौन सा कार्ड होगा, वो होगा heading card. I am talking about cards, ठीक है, हेडिंग, क्योंकि उसको हमें दिखाना है। मैं यहाँ पे आता हूँ, क्लिक करता हूँ माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल, ठीक है, सेम अगेन आप यहाँ पे क्लिक करा, पेस्ट, ठीक है, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल आ गया, मैंने उसको एम्फेसाइज कर लिया। फिर इसके बाद मैं कौन सा कार्ड डालूंगा, Text card, good. Text card का टेक्स्ट मेरे पास पड़ा हुआ है यहाँ पे, कंट्रोल सी, और फिर अब क्या चीज़ आ गई हमारे पास जो हमने ऊपर के सेशन में करी थी, वो क्या रह गया, इसके और इसके बीच में क्या चीज़ रह गई है। अच्छा, मैं माइक्रोसॉफ्ट वर्ड को भी एम्फेसाइज कर लेता हूँ, फोकस, ताकि बोल्ड हो जाए थोड़ा सा। यहाँ पे तस्वीर रह गई है, तो मैं क्लिक करता हूँ और इसी को मैं कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ यहाँ पे, ठीक है, सिंपल क्लिक एंड ड्रैग। उसके बाद फिर क्या करूँगा मैं, प्लस क्या, हेडिंग। उसके बाद Microsoft PowerPoint, click PowerPoint, emphasizes, वहाँ पे जाके मैं पेस्ट कर लेता हूँ, उसका लोगो निकाल लेता हूँ, ठीक है, simple you click and drag. उसके बाद आप यहाँ पे प्लस पे क्लिक करें और अब आपको कौन सा चाहिए, text card, control C, click, control V, ठीक है। उसके बाद आप फिर एक और, अब ये आपके पास कार्ड बन गया। आप ज़रा डिज़ाइन में जाइए, अब ये आपके पास बेसिकली चल रहा है कि ये चीज़ ये बहुत अच्छा हो जाएगा थोड़ी देर के अंदर, ठीक है। मेरे पास वर्ड बैकग्राउंड है, मैं स्टोरी लाइन पे दोबारा से आ जाता हूँ एंड now मैं और क्लिक ऑन प्लस, और मैं यहाँ पे डालता हूँ कि हेडिंग 1, और मैं यहाँ पे टाइप करता हूँ कि इंटरफेस ऑफ माइक्रोसॉफ्ट एप्लीकेशंस हम कर लेते हैं। और इस बदलाव मैं काम कर रहा हूँ कि यहाँ पे प्लस पे क्लिक कर रहा हूँ और प्लस पे क्लिक करने के बाद मैं इमेज पे जा रहा हूँ। किस पे जा रहा हूँ, इमेज पे। और इमेज के ऊपर मैं क्लिक करता हूँ और इमेज जो है ना मैं अपने कंप्यूटर से ले रहा हूँ इस मरतबा।
My device, ठीक है। तो मैंने इस वक्त वर्ड ले लिया, साथ साथ में मैं कैप्शन भी डाल दूँ, कैप्शन नज़र आ रहा होता है, जब आप इसको डिस्प्ले करेंगे तो उसके साथ कैप्शन लिखा हुआ आएगा, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, ठीक है। मैंने अब मुझे इमेजेस की कैटेगरी बनानी है, तो मैं क्या करूँगा, प्लस पे जाऊँगा और अब क्या लूँगा, इमेज लूँगा, क्योंकि अब मुझे पावर पॉइंट एक्सेल के चाहिए, तो मैंने इमेज पे क्लिक करा और अब Microsoft Excel click suggest device.
Yes. My device.
तो आप देख रहे हैं चीज़ें मौजूद होती हैं तो काम करना कितना आसान है, वरना आप सोचते रहेंगे मैं यहाँ ही स्टक हो गया, अब क्या कौन सा कार्ड डालना है। और फिर आप जब एक पूरी ड्राफ्टिंग करते हैं तो आपको चेन पता होती है कि आपको बेसिकली प्रोजेक्ट में काम कैसे करना होता है, ठीक है। अच्छा, मैं यहाँ पे प्लस पे क्लिक करता हूँ और प्लस पे क्लिक करने के बाद फिर मैं इमेज पे आता हूँ और इमेज पे क्लिक करने के बाद अच्छा माइक्रो एक्सेल हो गया, and now I clicked on my device और मैं यहाँ पे आउटलुक डाल दूँ, ठीक है, माइक्रोसॉफ्ट आउटलुक। फिर मैं क्लिक करता हूँ प्लस के ऊपर, इमेज माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट, ठीक है, और वही अगेन सेम प्रोसेस, ठीक है। अब मैंने बना लिया तो मुझे एहसास हुआ कि नहीं यार ऑर्डरिंग में गलत हो गए, पावर पॉइंट जो है ना वो एक्सेल से पहले होना चाहिए। तो आप बहुत आसानी से कर सकते हैं, आप सिंपल कार्ड पे जाएंगे, मूव का साइन बना हुआ है, इस कार्ड को उठाएंगे ऊपर ले जाएंगे, एक मिनट मैं यहाँ पे लेके गया, ठीक है, एक आप कहाँ पर आ गया, मैं इसको ज़रा जूम आउट कर लेता हूँ ताकि मुझे स्क्रीन जो है ना वो पता चले। सिंपल इसके बीच में देख रहे हैं ग्रीन कलर की लाइन आ गई है, यहाँ पर आ गया अब आपके पास, ले रहे। तो अब देखें अभी क्या किया मैंने, डिलीट कर दिया, क्या कर दिया, डिलीट कर दिया। तो मैं इंसर्ट करना चाहूँ तो अगर अब मैंने सिलेक्ट, मैंने मूव तो करा, देखिए मैंने डिलीट भी कर दिया, डिलीट हो गया। अब मुझे इंसर्ट करना है तो मैं प्लस करता हूँ, मैं यहाँ पे मौजूद हूँ, ये मेरा करंट है, मैं प्लस पे जाता हूँ और यहाँ पे करता हूँ इमेज। अब उसके बाद आ गया, तीन चीज़ें की एक्टिविटी हुई है, ज़रा गौर से देखिएगा क्या एक्टिविटीज़ हुई हैं। माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट, तीन चीज़ें अभी करी हैं आपने इमेज के करने के बाद। वो ये करी कि आप कार्ड को उठा के मूव भी कर सकते हैं, सिंपल क्लिक एंड ड्रैग कर सकते हैं आप। इसके अलावा डिलीट भी कर सकते हैं कि डिलीट करना चाहें आप डिलीट कर लें। जैसे मैं मूव कर तो मैंने एक्सीडेंटली मुझसे डिलीट अप गया तो कोई मसला नहीं। अच्छा, एक ये भी बड़ा मसला है कि आप उसको बहुत ऊपर तक ड्रैग करके लेके जा रहे हैं, ठीक है, तो बहुत ऊपर तक ड्रैग करके लेके जा रहे हैं, टेक्स्ट बहुत ज़्यादा तो ठीक है, लेकिन एक हेडिंग करना है तो मैं कहता हूँ आप अलग से डाल लें, ठीक है। जैसे इसके बाद आएंगे प्लस। और ये अगर आप ये वाली बात है कि जैसा आप एक्सेल में काम करें, आपने एंट्री करी 5 डेट नंबर 5 डेट नंबर 6 की, अब डेट नंबर 5 की एंट्री रह गई तो आपको डेट नंबर 5 के बाद क्या डालना पड़ेगा, एक और कॉलम डालना, एक और रो डालना पड़ेगी ताकि आप 5वीं तारीख 5वीं जुलाई की आप एंट्री कर सकें। ऐसे ही है, अगर यहाँ पे भी मौजूद हैं, एक कार्ड को किसी जगह पे आप भूल गए इंसर्ट, री ऑर्डर करना एक अलग चीज़ है, री ऑर्डर करना एक अलग चीज़ है, लेकिन एक कार्ड को पहले आना था तो री ऑर्डर के ज़रिए भी आ सकता है। अगर तो बिल्कुल पहले आना होता है तो फिर आप प्लस करेंगे और ऐड करके मूव कर लेंगे। अगर किसी के बाद आना है तो बहुत आसान है, आप उस कार्ड के बाद प्लस के सामने क्लिक कर लें तो उस कार्ड के बाद आ जाएगा। ये बिल्कुल वाली बात है कि आप एक्सेल के अंदर कहाँ पे किस रो पे मौजूद हैं और आपको कहाँ पे डालनी है। क्लियर है? तो ये एडिटिंग भी हो रही है भाई, आपको कार्ड नहीं डालना, आपको चेक भी करना है सारी चीज़ों को। तो मैं इसको ज़रा स्टोरी लाइन में जाता हूँ, देखता हूँ कि इसकी स्टोरी क्या बनी है डिज़ाइन में, sorry, click and now you see कि मैं यहाँ पे चला कि वर्ड आया, वर्ड के बारे में, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के बारे में, फिर माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट के बारे में, उसके बाद इंटरफेस ऑफ माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, ये मेरे पास आ गया। अब आप देख रहे हैं कि ये क्या हुआ, ये ग्रुप बन गया। क्या हो गया, एक ग्रुप बन गया। जब हम मूव कर रहे थे तो ग्रुप बन गया। ग्रुप क्या होता है कि आप बहुत सारे कार्ड को एक जगह पे जमा कर लें, जैसे चार तस्वीरें अलग पड़ी हुई हैं लेकिन फोल्डर में डाल देंगे तो वो एक ग्रुप में आपने डाल लिया। तो मैंने यहाँ पे क्या किया कि मैं सॉफ्टवेयर पे आता हूँ, ठीक है, आप क्लिक स्टोरी लाइन के ऊपर जाता हूँ। अब ये आ रहा है बना हुआ हमारे पास, तो मैं इसको भी उठा के इस पर ड्रैग कर लेता हूँ। ये पूरा ग्रुप बना हुआ है। क्या बना हुआ है हमारे पास, एक ग्रुप बना हुआ है।
और मैंने इसको क्लिक करा, आप देख रहे हैं एक्सपेंड और कोलैप्स भी हो रहा है। क्या हो रहा है? एक्सपेंड एंड कोलैप्स भी हो रहा है। ये ग्रुप में है तो इसलिए आ रहा है। देखें ये ग्रुप बना है, ये क्या हुआ है? ग्रुप बना है। मैं एक काम करता हूँ इसके अंदर कि मैं डिज़ाइन पे स्टोरी लाइन पे दोबारा जाता हूँ और स्टोरी लाइन पे मैं इनको डिलीट करना चाहूँ, मैं डिलीट कर सकता हूँ, ठीक है। मैंने कहा कि ग्रुप है हमारे पास और मैं इसके अंदर से डिलीट कर रहा हूँ। सो जो मैंने काम किया था मैं दोबारा करूँगा। अब मैंने कहा कि मुझे काम तो करना है लेकिन मुझे ग्रुप बना के काम करना है, तो मैंने एक यहाँ पे प्लस पे कार्ड पे क्लिक करा। प्लस के अंदर अगर आपको ग्रुपिंग बनानी होती है तो आपके पास आसान तरीका ये कि आप ग्रुप में चलाएं। किस में चलाएं? ग्रुप में। ये ग्रुप की टाइप है, क्या है? ग्रुप की टाइप है कि आपने कहा कि मैं यहाँ पे करता हूँ स्टैक। क्या करता हूँ? स्टैक। स्टैक पे क्लिक करा, आपने कवर ऐड करा, मैंने कहा यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट वर्ड क्लिक और सजेशंस में जाके my device और मैंने क्लिक करा वर्ड, ठीक है। फिर मैंने क्लिक करा इमेज माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट, ठीक है, और यहाँ पे क्लिक करके my device power point, यहाँ पे मैंने क्लिक करा, फिर इमेज के ऊपर माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल, एक और इमेज, एंड लास्टली हमारे पास जो है माइक्रोसॉफ्ट आउटलुक। अब ये जब फाइनल हो जाएगा तो हम इसको जाके प्रीव्यू करेंगे कि ये रिजल्ट में कैसा आ रहा है। तो मैं इसको, ये सब कंप्लीट हो गया, अब मैं इसको चेक करूँगा डिज़ाइन में जाके, मेक श्योर कि ये प्रोसेस ख़त्म हो जाए।
आप अगर हायरार्की को देखें तो आपने एक हेडिंग बनाई, उसके बाद फिर आपने एक टाइटल था, टाइटल के बाद हेडिंग था, हेडिंग के बाद आपके पास टेक्स्ट था, टेक्स्ट के बाद जो है आपने ग्रुप बनाया। क्या बनाया? एक ग्रुप बनाया। अब आप इसको जाके डिज़ाइन में चेक करें तो ये शुरू हुआ यूं, वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट, अभी ग्रुप आ गया। ये ग्रुप में क्या है कि देखें, अभी क्लिक करें, देखा, ये देखें, आप क्लिक करें, इस टैकेट ऑर्डर में आ रहा है, तस्वीरें यूँ यूँ जा रही हैं सारी इमेजेस। तो ये कितना मतलब आप देखें बिल्कुल मिनटों में आपने ये सारे काम किए। तो मैं आपको समझा रहा हूँ तो देर लग रही है, लेकिन अगर आप खुद से कर रहे होंगे और आपके पास ड्राफ्टिंग बनी होगी तो आप बहुत आसानी से काम, ये सब कुछ चेंज हो जाएगा।
और ये बैकग्राउंड चेंज नहीं कर सकते आप?
ठीक है, हम स्टोरी पे आते हैं। बैकग्राउंड वैसे ही नहीं होगा, लेकिन काफ़ी सारी चीज़ें हमें करना पड़ेंगी खुद से। मैं क्लिक करता हूँ यहाँ पे, प्लस में आता हूँ। अच्छा, मैं अब अगर जाऊँ तो एक ग्रुप में कैसे पता चल रहा है, आप क्लिक करें यूँ, ठीक है, ये हमारे पास क्या आ रहा है, ग्रुप आ रहा है। ये बता रहा है कि इस ग्रुप के अंदर ये काम हुआ है हमारे पास। ठीक है, मैं ग्रुप में प्लस में करना चाहूँ मैं प्लस भी कर सकता हूँ। मैंने यहाँ से क्लोज करा। ठीक है, जब आप ग्रुप में काम कर रहे होते हैं डिज़ाइन के अंदर तो आपके पास देखिएगा यहाँ पे ऑप्शंस आ रहे हैं। मैं क्लिक करता हूँ, जूम। आप ग्रुप के टाइप को बाद में चेंज कर सकते हैं। क्या आ रहे हैं, ग्रुप के टाइप को चेंज। ये पूरा बता रहा है कि इस ग्रुप के अंदर जो है ना ये इमेजेस आ रहे हैं सारे। ये देखें ना आप, ये ग्रुप के अंदर सारे कार्ड्स आ रहे हैं। अगर आप इसको रीअरेंज करना चाहें तो आप कर सकते हैं। आपको सिंपल करना क्या है कि आपको ग्रुप की टाइप चेंज कर लेनी है। क्या करनी है, ग्रुप की टाइप। ये स्टैकेड आ रहा था, आप इसको यूं कर लें, आप इसको डिज़ाइन में देखें, देखा, तो ये आप बहुत ही मिनटों में ये काम करें। इसी तरह आप डिज़ाइन में जाएं, आप इसको अनग्रुप करना चाहें अनग्रुप कर सकते हैं, डिलीट करना चाहें आप डिलीट कर सकते हैं। क्लियर है? अच्छा, मैं यहाँ पे कार्ड पे जाता हूँ और क्लिक करता हूँ प्लस के ऊपर, और मैं यहाँ पे करता हूँ हेडिंग 1, और हेडिंग 1 के अंदर मैं यहाँ पे एक टेक्स्ट ले लेता हूँ, स्पेशलिस्ट this click, और मैंने यहाँ पे क्लिक किया। ठीक है, I simply click and drag करके इसको नहीं करते, सही है। और मैं अब प्लस पे क्लिक करता हूँ और मैं यहाँ पे अब मीडिया पे जा रहा हूँ और मीडिया के अंदर मैं वीडियो डालना नहीं चाह रहा, मैं जा रहा हूँ एम्बेड। क्या कर रहा हूँ, एम्बेड। अगर मैं वीडियो पे क्लिक करता हूँ तो देखिए क्या होगा। वीडियो पे बोल रहा है कि वीडियो डाल लो। मैंने कहा मुझे अभी वीडियो नहीं डालनी है, मुझे बेसिकली एम्बेड करना है। मैं प्लस पे जाता हूँ और प्लस के पे जाने के बाद मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा मीडिया पे। मीडिया में आ रहा है यहाँ पे मेरे पास एम्बेड, ठीक है। एम्बेड के अंदर मैं किसी भी वीडियो को एम्बेड कर सकता हूँ। फॉर एग्जांपल ये आ रहा है मेरे पास, तो मैंने इस वीडियो को क्लिक करा। वीडियो के ऊपर लिंक्स आ रहे होते हैं हमारे पास,
अच्छा, इसके अलावा आप माइक्रोसॉफ्ट की सर्टिफिकेशन।
कॉपी वीडियो रोलर आ रहा है और एक आता है कॉपी एम्बेड। तो मैं करूँगा कॉपी एम्बेड ताकि इसका हिस्सा बन जाए। कॉपी एम्बेड कोड करा मैंने और मैं यहाँ पे जाता हूँ और यहाँ पे जाके पेस्ट कर लेता हूँ वो एड्रेस, ठीक है, सिंपल पेस्ट, ठीक है। तो यहाँ पे मैं इसको चेक करता हूँ डिज़ाइन के अंदर, क्लिक डिज़ाइन, देखा तो वो वीडियो भी आ गई मेरे पास। अब क्लिक करूँगा तो वो वीडियो यहाँ प्ले हो रही है। तो ये कितनी ज़बरदस्त किस्म की इंटरेक्शन है। कुछ मैं चीज़ें आपको दिखाता हूँ सॉफ्टवेयर में बनी हुई, जैसे कि ये कुछ सॉफ्टवेयर बने बनाए आ रहे हैं। अब आप देखिएगा मैंने अपने पास से जो उनको बनाए थे, फॉर एग्जांपल मैं अपने अपने बारे में किसी को बता रहा होता हूँ तो मैं सॉफ्टवेयर सेंड कर देता हूँ। सॉफ्टवेयर हम लोग कर लेते हैं। सॉफ्टवेयर में हमारे पास क्या है कि अगर आप देखें तो ये मेरा सॉफ्टवेयर जो है ये मेरे बारे में ये बता रहे हैं कि Shafiq rehman साहब क्या हैं, सर्टिफिकेशन आ गई हैं, पिक्चर्स आ गई हैं हमारे पास। पिक्चर्स के बाद हमारे पास जो है अगर आप देखें तो यहाँ पे वीडियोस भी आ गई हैं, इंटरनेशनल बैजेस वगैरह, सर्टिफिकेशन बैजेस, वर्कशॉप गैलरी। देखें एक ही जगह पे आप इस तमाम चीज़ों को जो है ना वो नज़र देख सकते हैं। अब आप देखिएगा सारी चीज़ें जो है ना, अब ये कितनी इंफॉर्मेटिव है, कितने सारे कार्ड ऐड होंगे। ये आप ये देखें कि ये कार्ड है, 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 ये सारी तस्वीरें, ये सब कार्ड्स हैं जो कि ऐड कराए गए हैं। अब कोई किसी को भी मैं सेंड करता हूँ तो उसको आइडिया हो जाएगा। अब ये मेरे कोर्सेस आ गए, ये रीच में आ गया, मेरा कॉन्टैक्ट वगैरह, तमाम चीज़ें। तो आप देखें सॉफ्टवेयर कितना इंपॉर्टेंट है। आप अगर इमेजिन करें कि मुझे किसी कोई मुझसे पूछा है कि भाई आप कौन हैं, आपकी क्वालिफिकेशन क्या है, आप क्या खिदमत अंजाम दे रहे होते हैं, आपने वर्कशॉप्स क्या कराई हैं, तो वो सारी चीज़ें, इमेजेस वगैरह, उसके अलावा जो है कौन से कोर्सेज आप ऑफर कर रहे हैं, तो ये तमाम चीज़ें यहाँ पर आ गई। एक और सॉफ्टवेयर मैं आपको दिखाता हूँ।
ठीक है, ये सॉवे जो है वो बैजेस वगैरह का है कि अगर मैं यहाँ पे आता हूँ तो क्लिक करता हूँ तो ये देखें, अब मुझे किसी को सर्टिफिकेशन दिखानी होती है अपनी, तो मैं सर्टिफिकेट खोल के नहीं बैठूंगा, मैं लिंक सेंड कर देता हूँ। अब उसके अंदर वो क्लिक करके देख रहा होता है, उसको क्लिक करना है, देख रहा है यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे जो भी सॉवे आ रहा है उसको, तो तमाम सर्टिफिकेशन, अभी देखें सर्टिफिकेशन ऑफ बैजेस जो हैं वो सब यहाँ पे आ रहे हैं मेरे, ठीक है। तो आप देखें कि अब ये सारे कार्ड्स हैं जो इस्तेमाल हुए हैं हमारे पास, ये सारे कार्ड्स हैं जो मैंने इस्तेमाल करें। आप इस वाले में देखें तो इसमें भी बहुत, इसमें कितने सारे कार्ड इस्तेमाल हुए हैं, और ये भी देख लें तो इसमें कितने सारे कार्ड इस्तेमाल हुए हैं कि तमाम मेरी फोटोग्राफ्स, ये तमाम चीज़ें। तो हम अपने सॉफ्टवेयर पे दोबारा से आते हैं, हमारे पास जिस सॉफ्टवेयर पे हम काम कर रहे थे, तो जैसे ही मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो ये मेरा सॉफ्टवेयर आ गया। तो आपने देखा कि ये सॉफ्टवेयर तो आपने काम कर लिया, सॉफ्टवेयर के अंदर आप वीडियो भी एम्बेड कर सकते हैं, कोई भी चीज़ एम्बेड करना चाहें, चाहे
एग्जैक्टली सॉफ्टवेयर है किस लिए?
सॉफ्टवेयर किस लिए है, जो अभी हमने पहले डिस्कस किया था कि आप कोई भी चीज़ को पोर्टफोलियो बनाना चाहते हैं, प्रेजेंटेशन दिखाना बनाना चाहते हैं, उसके लिए आप सॉफ्टवेयर इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। सॉफ्टवेयर बेसिकली एक ऑनलाइन पोर्टफोलियो बनाने के लिए, ऑनलाइन कोई भी चीज़ को आप शोकेस करना चाहते हैं वो आप कर सकते हैं। और शोकेसिंग में बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं, आपकी पर्सनल प्रोफाइल आ गई, डिजिटली स्टोरी, इसका एक बहुत अच्छा वर्ड हम इस्तेमाल करते हैं कि सॉफ्टवेयर के अंदर अगर आप बोलें कि सिंगल वन लाइन आपके डिजिटल स्टोरी टेलिंग सॉफ्टवेयर है, ठीक है, कि आप अपनी चीज़ को डिजिटली बताना चाहते हैं तो आप सॉफ्टवेयर के ज़रिए जो है ना वो बता सकते हैं, which is very important. कि देखें आप, मैं अभी अपनी मैंने सॉफ्टवेयर के एग्जांपल दी कि मैं बैठा हुआ हूँ, मुझे किसी को अपने बारे में ब्रीफली बताने के वर्कशॉप, इमेजेस वगैरह, मेरी सर्टिफिकेशन वगैरह, तो तमाम सॉफ्टवेयर मैंने करके दिखा दिया। इमेजिन करें इसके लिए मुझे कितनी Facebook वगैरह ये सब कुछ आइडियाज़ खोलना पड़ती हैं और सारी चीज़ें ब्रोशर वोशर सारी एक तरह दिखाना पड़ते हैं और उसका इतना टाइम ही नहीं है। अब डिजिटल है, डिजिटल की सबसे बड़ी बात है कि वो ही और she can access from anywhere from any device, सबसे बड़ा फ़ायदा ये होता है। तो आपने ये काम तो कर लिया, अब आपके पास जो है ऑप्शन आ रहा है हमारे पास के फोकस पॉइंट का, ठीक है। मैं डिज़ाइन के अंदर जाता हूँ और मैं क्लिक करता हूँ यहाँ पे फोकस पॉइंट पे। किस पे क्लिक कर रहा हूँ? Focus point. Focus point ये होता है कि आप ये तय करते हैं कि आपकी इमेज के अंदर फोकस पॉइंट क्या है। आपका ये समझें कि सॉफ्टवेयर जो है टैबलेट के ऊपर और स्मार्टफोन में भी देखा जा रहा है आपके पास, ऐसे ही है, और डेस्कटॉप पे भी। तो आप ये देखें ये फोकस पॉइंट आ रहा है, तो मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, ये फोकस पॉइंट आ गया, और मैं क्लिक करता हूँ एक और फोकस पॉइंट आ गया। ये फोकसिंग पॉइंट करने से क्या होगा कि मैं टारगेट कर सकता हूँ कि मेरे पास ना ये चीज़ें फोकस होनी चाहिए। स्क्रीन में कुछ और कड़ी है लेकिन ये चीज़ें जो ना हमारे पास जो है ना वो क्या हो, फोकस हो।
आप इसको डिलीट भी कर सकते हैं, आप क्लिक करके फोकस पॉइंट कर भी सकते हैं, ठीक है। तो ये आपके पास आना चाहिए कि फोकस, ये देखें ना आप चेंजिंग आ रही है कि अगर आप चेंज करते थे फोकस पॉइंट को तो चेंजिंग नीचे आना शुरू हो गई। देखें अब वो हट गया, वो हट गया, नहीं आ रहा फोकस पॉइंट। मुझे तो मैंने कहा भाई स्क्रीन कट गया, लेकिन ऑफिस जो है ना वो प्रॉपर नज़र आना चाहिए, तो हम यहाँ पे जाके क्लिक कर लेते हैं, ये हमारा ऑफिस, देखा ये फोकस पॉइंट जो है ना क्लियर हो गया। तो अगर आपका इमेज बहुत बड़ा है, वो आप बहुत आर्टिस्ट किस्म का है, उसके अंदर बीच में आप खड़े हैं और आपके पास फूल पत्तियाँ हैं, सब कुछ है और बहुत कुछ आर्ट किस्म का है, तो आप ये कह रहे हैं कि वो इमेज में वो कट गया मैं और आधा यूँ मैं आ रहा हूँ आधा ये आ रहा है, तो आप फोकस पॉइंट सेट कर लेंगे अपने सर से लेके टांग तक का। अगर मैं कुछ भी होता है मैं फोकस हूँ तो फोकसिंग पॉइंट होता है, जैसे कैमरे में ऑटो फोकस होता है तो वो देखता है तस्वीर के अंदर जो ऑब्जेक्ट है, मेन चीज़ है वो क्या है, उसको फोकस पॉइंट कर लेता है। तो ये आपको करना पड़ता है ताकि आपको टारगेटेड जो चीज़ आप दिखाना चाह रहे हैं वो हो जाए, क्योंकि ये रिस्पॉन्सिव है। रिस्पॉन्सिव का मतलब ये कि आपके पास हर चीज़ एडजस्ट हो जाती है स्क्रीन के ऊपर। तो ये छोटा सा टॉपिक है, फोकस पॉइंट है हमारे पास। उसके अलावा हमारे पास है कस्टमाइजिंग स्टाइल इन sway, ठीक है। डिज़ाइन टैब, इसके लिए आप क्या करेंगे, आप डिज़ाइन पे जाएंगे। कहाँ पे जाएंगे? डिज़ाइन में। डिज़ाइन में जाना है कि आप क्लिक करेंगे स्टाइल के ऊपर। किस पे क्लिक करेंगे? स्टाइल पे। स्टाइल पे क्लिक करने के बाद आप क्या करेंगे कि आपके पास देखें ये आ रहा है कि अब आपको यूं दिखाना है। आपने कहा नहीं यूं नहीं यूं दिखाओ। अब आप देखें ये यूं आएगा, देखें ना आपने कहा ये यूं नहीं है यूं आना चाहिए, ये यूं आएगा क्लिक करने पे, ठीक है। आप देखें ना इसको, मैं क्लिक करता हूँ, ये आपने सेटिंग चेंज कर ली, पावर पॉइंट आया, पावर पॉइंट के बाद जो है वो पावर पॉइंट के बारे में आया, क्लिक किया, इंटरफेस ये आ गया हमारे पास। क्लियर है? तो मैंने कहा कि मैं दोबारा स्टाइल में आता हूँ, एक और काम करता हूँ कि मैं यहाँ पे कस्टमाइज़ भी कर सकता हूँ कि अगर मैं यहाँ पे फॉन्ट कोई बना बनाए लेना चाहता हूँ, फॉन्ट के स्टाइल्स मैं ये भी ले सकता हूँ यहाँ से कि भाई मेरी जो डॉक्यूमेंट है उसके अंदर फॉन्ट्स ये हों, फॉन्ट्स थीम जो है ना वो ये हमारे पास, ये पूरी थीम आ रही है हमारे पास, आपको जो भी अच्छा लगे वो आप कर सकते हैं, ठीक है। मैंने कहा इस पर क्लिक करें, आप इसको क्लिक करें, क्लोज, इसमें ठीक है। तो इससे स्टाइलिंग में आपको कुछ करना नहीं है, आपके पास ये सारी चीज़ें आ रही हैं, आपको बनी बनाई चीज़ें आ रही हैं, आपको सिर्फ इसके ऊपर क्लिक करके चेंज कर लेना है। हाँ, अगर आप लोग चाहते हैं कि कस्टम फॉन्ट्स वगैरह हम अपने पास से बनाएं और कस्टम कलर की चीज़ें आप इसमें से आए तो इमेज से भी आप ले सकते हैं और कस्टम कलर भी बना सकते हैं। जैसे आप फॉन्ट्स अलग चाहते हैं, आप एनिमेशन नहीं होती, एनिमेशन तो नहीं चलती, लेकिन एनिमेशन के मुराद इसमें यह कि अगर एक स्क्रीन से दूसरी स्क्रीन में जा रहे हैं तो थोड़ी देर के लिए देखते हैं फेडेड होता है, तो वो स्पीड हाई या लो करनी है, वो टेक्स्ट का साइज छोटा बड़ा करना है, फॉन्ट चेंज करने है। आपने कहा कि नहीं मुझे ये नहीं चाहिए रॉक, मुझे तो है ना ये चीज़ा चाहिए, सही है। तो मतलब आप अपने सॉफ्टवेयर से मुतमईन नहीं हैं तो आप ये काम कर लें, इससे कि इस तरह से एडिटिंग कर लें। इससे भी मुतमईन नहीं है तो मैं आपसे एक और बड़ा ज़बरदस्त काम बोलूँगा कि आप अगर फर्स्ट टाइम है तो मैं आपसे कोशिश ये कहता हूँ सारे स्टूडेंट्स को कि भाई आप take your time in customization, आप कस्टमाइजेशन थीम को लेके काम करें, आप स्लाइडर्स को मूव करें, और अगर आपसे नहीं हो रहा फिर भी अच्छा, तो मैं एक ऑप्शन कहता हूँ यहाँ पे रिमिक्स का ऑप्शन। कौन सा ऑप्शन आ रहा है? रीमिक्स। रिमिक्स में वो एक नया स्टाइल दे देगा। देखें ये कितना ज़बरदस्त स्टाइल आया, एग्जीक्यूटिव स्टाइल के, Microsoft Word, Excel, PowerPoint. That was I looking कि ये इस तरह से होना चाहिए था, ठीक है। मेरी अपनी ख्वाहिश ये थी कि ऐसा होना चाहिए, लेकिन आप उसको चेक करते रहें, आप फिर रिमिक्स करें। रीमिक्स का मतलब री एडिट कर रहा है उसको, तो ये आपके पास एक और स्टाइल आ गया आपके पास। See, in just few minutes of just clicking and dragging, click drag copy paste करा आपने, और आपके सामने आपने कोई चीज़ इंटरनली टाइप करके अलग से नहीं बनाया, आपके पास ड्राफ्ट था आपने कर लिया, और आपने कोई फॉन्ट चूज़ नहीं करे, आपने यहाँ पे ही काम कर लिया। रिमिक्स में एक और मरतबा कर लेता हूँ। मैं आपसे सजेस्ट करूँगा, अच्छा सॉवे नहीं आएंगे, आप बनाएं बहुत सारे तो आपको आएंगे, आइडिया ले लें, सॉवे के टेम्पलेट से आइडिया ले लें। ये देखें कितना अच्छा बैकग्राउंड पीछे आ गया, ठीक है, ये आपने नहीं करा, ये हो गया। उसके बाद आ गया इसके लास्ट छोटे छोटे दो टॉपिक, शेयरिंग सॉवे के। आपको देखें शेयरिंग से जान नहीं छूटेगी office 65 के अंदर कि आपको शेयर करना है इसको, तो आप कैसे शेयर करेंगे कि आपके पास ये बटन आ रहा है, क्या आ रहा है, शेयर। तो मुझे किसी को भी ये सोशल मीडिया पे लिंक में सेंड करना है, ईमेल करना है, ठीक है, या मुझे office 65 के यूज़र्स को सेंड करना है, तो मैं यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है मेरे पास शेयर का ऑप्शन। तो अगर आप ये देखें शेयर के ऑप्शन के अंदर, तो ये बोल रहा है कि सिलेक्ट पीपल और ग्रुप। office 65 के अंदर आप एक ग्रुप या पीपल को सिलेक्ट कर लें, ऑर्गेनाइजेशन को कर लें, ऑर्गेनाइजेशन जो आपकी Alshafiq की है, या एनी वन, ये मैं इसको बड़ा इस्तेमाल करता हूँ, एनी वन this link, कि मैं जब ये लिंक सेंड करूँगा किसी को भी, ये देखें ये लिंक्ड है, अगर मैं इसको कॉपी कर लूँ, ठीक है, I just simple copy, और मैं किसी भी विंडो में जाके इसको ओपन करता हूँ तो ये खुल जाएगा।
वो वहाँ पे है।
हाँ, मैं जो हमने बनाया है वही आएगा हमारे पास डिज़ाइन, क्योंकि तो हम तो उसको शेड करने, अभी हमने ये ऐसा आ रहा है डिज़ाइन के अंदर। मैं इसको पहले क्या काम करूँगा, इसके लिए अगर मैं चाहता हूँ कि सही तरह से शेड करना, मैं इसको पहले बंद करता हूँ, ठीक है, मैं स्टोरी लाइन पे जाता हूँ, ठीक है, अगर मैं क्लिक करता हूँ इसको शेड के ऊपर, प्ले करता हूँ तो देखें प्ले में यहाँ पे आ रहा है मेरे पास, ठीक है, ये प्ले चल रहा है। उसके बाद मैं जाता हूँ यहाँ पे शेड पे, कहाँ पे आता हूँ, शेड पे। शेड पे आने के बाद मैं क्या करता हूँ कि मेरे पास ये लिंक मैं जिसको भी सेंड करना चाहूँ मैं कर सकता हूँ। मैं इसको Facebook पे भी करना चाहूँ, LinkedIn पे करना चाहूँ, मैं वो भी कर सकता हूँ। और एम्बेड कोड भी आ रहा है, मतलब एम्बेड कोड, सॉवे का एम्बेड कोड, सॉवे का एम्बेड कोड का मतलब ये कि अगर आपने एक सॉवे बनाई जो है वो सर शफीक की, मेरी बायोग्राफी की, मेरे बारे में, तो मैं ये कह रहा हूँ कि यार कार्ड बहुत ज़्यादा अजीब से लग रहे हैं, मैं क्या कर रहा हूँ कि एक सॉवे के अंदर दूसरे सॉवे भी डाल सकता हूँ। एक सॉवे पे दूसरे सॉवे को इंक्लूड करने को बोलते हैं एम्बेड। एम्बेड लिंक चाहिए। एम्बेड आप वीडियो भी कर सकते हैं, एक सॉवे का एक दूसरे सॉवे भी डाल सकते हैं, या कोई ब्लॉक वगैरह। एम्बेड कोड चाहिए, क्या चाहिए? एम्बेड कोड, लिंक कोड नहीं चाहिए। लिंक कोड और एम्बेड कोड में फ़र्क है। तो आप लिंक कोड में वहाँ पे चला आएगा, उस जगह पे जाके प्ले हो रहा होगा। तो मैंने एम्बेड कोड का यहीं पर ही सॉवे में रहते हुए चले, तो मैं इसको किसी भी सॉवे में एम्बेड कर सकता हूँ, ठीक है। मैं रिक्वायर्ड आप पासवर्ड भी कर सकता हूँ उसके अलावा। और अगर आपने इन सब सेटिंग से मुतमईन नहीं है तो आप इसको क्या कर लें, रीसेट कर लें, ठीक है। तो मैं यहाँ पे अगर आपको पासवर्ड चाहिए तो मैं पासवर्ड भी डाल दे सकता हूँ, सुपर सिक्योर, कि आपने सेंड करा लेकिन ये ऑनलाइन किसी ने हैक कर लिया या चला गया तो फिर पासवर्ड है, वो पासवर्ड मैं SMS कर दूंगा, जब सॉवे खोलेगा तो वो डाल लेगा, ठीक है। तो ये आप बहुत सारे काम करें कि सॉवे को विद इन ऑर्गेनाइजेशन भी शेयर कर रहे हैं, आउटसाइड ऑर्गेनाइजेशन भी शेयर कर रहे हैं, सोशल मीडिया भी शेयर कर रहे हैं, स्पेसिफिक पीपल को भी शेयर कर रहे हैं, सॉवे को आप क्या कर रहे हैं, एम्बेड भी कर रहे हैं। तो ये था हमारे पास जो शेयरिंग का। शेयरिंग के अलावा हमारे पास जो ऑप्शन आ रहा होता है वो आ रहा होता है सेटिंग्स का। क्या आ रहा है? सेटिंग्स का। सेटिंग्स में जाएं तो आपके पास ऑप्शन आ रहा है लेआउट का। क्या आ रहा है? लेआउट का, कि आपको लेआउटिंग चेंज कर लेनी है या नहीं करनी। तो मैंने कहा नहीं, लेआउटिंग को आप ऐसे रहने दें, एनिमेशंस को ऑन रखना है नहीं रखना, तो मैं अपनी मर्जी के, मैं चाहूँ नहीं चाहूँ मेरी मर्जी। मैं इस पर क्लिक करके ज़रा सा बाहर आता हूँ सॉवे के ऊपर, और मैं डबल डॉट्स पे क्लिक करता हूँ, ठीक है। एक सेटिंग वो थी जो सामने आ रही थी, एक सेटिंग ये जो सॉवे की अपनी सेटिंग्स हैं वो आ रही हैं। ये बोल रहा है कि क्या करो, ये बोल रहा है डुप्लीकेट सॉवे कर लो। क्या करो, डुप्लीकेट सॉवे कर लो या टेम्पलेट बना लो। मैंने एक प्रोजेक्ट बनाया और मैंने कहा कि इसका टेम्पलेट बना के देता हूँ। हर टेम्पलेट, एक टेम्पलेट आपको दे दिया, अब टेम्पलेट दे दिया, स्टूडेंट अपने अपने टेम्पलेट को एडिट कर रहे हैं। मेरा टेम्पलेट मेरे पास है और मैं एक टेम्पलेट दे रहा हूँ, तो मैं टेम्पलेट के तौर पर भी कर सकता हूँ। मैं इसको एक्सपोर्ट भी कर सकता हूँ, ठीक है। जैसे कि मैंने इसको एक्सपोर्ट करा तो मैं वर्ड फाइल के अंदर या PDF में भी कन्वर्ट कर सकता हूँ, ठीक है। तो इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा सारे ऑप्शंस को आप लोग। इसके अलावा अगर मैं यहाँ पे क्लिक करूँ दोबारा से सेटिंग के ऊपर, this time I choose a duplicate this survey, ठीक है, और मैं इसको कर देता हूँ टेम्प और क्लिक कर देता हूँ डुप्लीकेट, ठीक है। अब आप सॉवे पे चले हैं तो ये देखें ना आपके सॉवे बने हुए आ रहे हैं। ये दे मैं टाइल्स कर लेता हूँ ताकि ज़्यादा आसानी से पता चले, ठीक है। टाइल्स में बता रहे कि ये देखें ये मैंने बनाया था और ये इसका क्या है, डुप्लीकेट है। एनी टाइम मैं जब भी एडिटिंग करना चाहूँगा तो मैं यहाँ पे क्लिक कर लूँगा, ठीक है। I sign in. और लास्टली हमारे पास कुछ मिनट की चीज़ कि आप जो है वो टेम्पलेट से बना सकते हैं। ये सारे टेम्पलेट्स आ रहे हैं, मैं सजेस्ट करूँगा कि आप टेम्पलेट पे भी काम करें, कि कोई भी टेम्पलेट आप ले लें, यहाँ पे मोर टेम्पलेट पे क्लिक करें तो आपको नज़र आ रहा है कि भाई अब जो आपका सवाल तो और भी कि डिजिटल स्टोरी जो है आपके पास, आप टेलिंग तो कर रहे हैं लेकिन आपके पास न्यूज़ लेटर बनाना आपके पास, how to business presentation बनानी है, पोर्टफोलियो बनाना है आपके पास, ये तमाम चीज़ें आपके पास आ रही हैं, ठीक है। मुख्तलिफ़ किस्म की चीज़ें आ रही हैं। आपने कहा कि वेकेशन स्टोरी बनानी है मुझे, वेकेशंस पे मैं गई, ट्रिप पे गई, पिकनिक पे गई, तो मैंने पिकनिक के हिसाब से तस्वीरें दिखानी है सारी, ठीक है। आप इसको देखें, ये आपके पास स्टार्ट एडिटिंग स्टोरी, ये टेम्पलेट बना हुआ आ रहा है, ठीक है। तो ये देखें फूड, ठीक है, तो आप स्टार्ट एडिटिंग this survey कर सकती हैं। अच्छा, टेम्पलेट को लेके जो बिल्कुल नए यूज़र्स हैं और थोड़ी बहुत डिजिटली इन्वॉल्व नहीं है और कुछ बनाते ही नहीं है, पावर पॉइंट से थोड़ा से नहीं है फेमिलियर, या उन्होंने कभी कोई डिज़ाइनिंग टाइप का काम नहीं करा होता है, मैं आप सजेस्ट करता हूँ पहले तो आप एक काम ही करें आप लोग कि आप लोग पहले तो ये जो ऑप्शन सारे कराएं वो आपकी प्रैक्टिस करें, उसके बाद टेम्पलेट को लेके काम करें। टेम्पलेट में बेसिकली आपको पता चल रहा होगा भाई इसने ये कैसे किया, ये जो फोकस हो गया था ये क्या है, अच्छा ये तो टाइटल है, ये इमेज कार्ड डला हुआ है, फिर टेक्स्ट कार्ड डला हुआ है। अब आपको पता चल रहा है कि ये है क्या, हेडिंग कार्ड। फिर आपके पास पता चल रहा है ग्रुप डाला हुआ है इसने, ये क्या डाला हुआ है, ग्रुप। टेम्पलेट्स को बनाने से आपको स्ट्रक्चर पता चल जाएगा। वेंस you know के जब आपको पता चल जाए कि स्ट्रक्चर सॉवे का क्या है, वो है ऐसे कार्ड्स। कार्ड को कब कहाँ डालना है ये आप करेंगे, सॉवे नहीं बताएगा। किस चीज़ को फोकस करना है, किस चीज़ को लिंक करवाना है, किस चीज़ को एम्बेड करवाना है, किस चीज़ को शेयर करना है, it's on you कि आपको करना क्या है। ठीक है, I hope कि ये सेशन आपको अच्छा लगा होगा कि ये वो चीज़ें ये बहुत इस्तेमाल आती हैं हमारे पास, और मैं अक्सर इसको अपने अपने पोर्टफोलियो के लिए भी बड़ा इस्तेमाल कर रहा होता हूँ। नाउ डेज़ के एक ही जगह पे सारी चीज़ें इस्तेमाल आ जाती हैं कि मेरे एक सॉफ्टवेयर प्रोफाइल के अंदर इमेजेस, वीडियो सब कुछ आ गया। और मैं सबसे आसान बात यह कि इसका एक लिंक बना के शेयर कर लेता हूँ ताकि कोई, अब मैं किसी को बताऊँ, कोई एक कंपनी का आया, उन्होंने मुझसे पूछा कि आपकी क्या क्वालिफिकेशन, आपकी क्या क्या आपकी खदमात हैं। अब मैं उनको मुख्तलिफ़ किस्म के रेफरेंस देता, मैंने सॉवे दे दिया। सॉवे के अंदर तमाम इन्फॉर्मेशन और तमाम सोशल मीडिया के लिंक्स वगैरह वो सब कुछ यहाँ पे आ रहा है। हाँ, अगर if you on education side के आप ट्रेनिंग साइट पर हैं और आप बच्चों को कुछ सिखाना चाह रही हैं, बताना चाह रही हैं, तो उसमें ऑडियो वीडियो होगी तो कितना अच्छा इम्पैक्ट पड़ेगा, स्टोरी सी बन जाएगी पूरी कि बच्चा वीडियो भी देख रहा है, ऑडियो भी सुन रहा है, ये तमाम काम कर सकता है। इसके अंदर आप ट्राई आउट कीजिएगा ऑडियो के फीचर्स को भी, ऑडियो रिकॉर्डिंग भी हो जाती है, आप माइक से ऑडियो रिकॉर्ड करें वो भी इसके अंदर क्या होगी, प्ले होगी। तो प्रैक्टिस वाली बात है, और प्रैक्टिस का असल तरीका ये है कि आप इसके ऊपर ड्राफ्ट बनाएं। ठीक है, ओके, thank you.